वेलकम अमर सर योटूब चैनल इस पर आप सबों का स्वागत है आज से मैं चैप्टर वाइज एक स्रिंखला शुरू कर रहा हूं इस सीरीज एंग्लिस और हिंदी दोनों में आज मैंने टाइम और डिस्टन्स समय और दूरी रहा है मैं चाहता हूं कि आज करीब करीब 10 से 12 क्वेस्टन्स सॉल्व करूं थोड़े आसान क्वेस्टन के साथ सुरुवात होगी कंसेप्ट को एक्स्प्लेइन करते हुए और धीरे धीरे चार पाँच एपिसोड में एक तरह से सारे इंपॉर्टन क्वेस्टन्स आ जाएंगे न्यू स्टूडेंट्स एक दम यहां से सुरुवात कर सकते हैं जो इंपॉर्टन्ट चेक्टर्स हैं एक्जाम के रिए उसके लिए सीरीज है सारे ही कुस्टन्स डिफरेंट एक्जाम में आयोगे रहेंगे जब आप इस तरह का एक एपिसोड करेंगे तो एक दिवाग में उस चेक्टर का मैप बनेगा उसका कंसेप्ट आयेगा उसकी टेक्नीक डेवलप होगी ये नीड है आज के समय में किसी एक्जाम के लिए तो आज टाइम अडिस्टन्स समय और दूरी से सुरुवात होती है मैं बार-बार कहता ही हूँ कि इसका पीडियाप इंग्लेस इंदी दोनों में अवेलिबल रहेगा अमर सर कॉंपिटिटिव एक्जाम इस टेलिक्राम ग्रुप में तो सुरू करें www.amarsar.in ये मेरा वेवसाइट है इस पर लाइव क्लासेश चलते हैं मैच्स के क्लास के साथ इंग्लिस का क्लास फ्री रहता है चेप्टर वाइज टेस्ट से ले करके सारी चीजों की ववस्ता है PDF और दूसरी चीजें लेकिन ये एक आप्शन है जो लोग लाइव क्लास करना चाहते हैं उनके लिए क्योंकि बहुत सारे स्टूड़न होते हैं जो कहीं ने कहीं करते ही हैं लाइव पर मैं बार-बार कहता हूँ पहले भी मैंने कहा कि मेरा YouTube चैनल और ये सीरी जो मैं आज शुरू कर रहा हूँ ये आपको सक्सेस दिलाएगा थोड़ा भी परेशान नहीं होना है ठीक है चलिए मेरे साथ सबसे पहले देखिए हिंदी में कुश्चन हमेशा पहले हिंदी में रहेगा आप पढ़ेंगे देखेंगे ट्राइ करेंगे और फिर इंग्लिस वाले सेक्षेन में मैं सॉल्व करूंगा ठीक है इसको देख लीजिए आज़ी तो यही दिस्टंस थोड़ा पहले सबन हाफ हाउस में तै हो जाता है जो बेस्ट वे है ऐसे क्वेश्चन को बनाने का अगर डिस्टंस कॉंस्टंस हो सेम डिस्टंस तै करना हो तो स्पीड और टाइम इन्वर्स होते हैं ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूवत नहीं है सोचिए ना मैं अपनी स्पीड डबल कर दूँ तो टाइम हाफ हो जाय हो की नहीं स्पीड वन से टू हो जाय है तो टाइम टू से वन नहीं हो जाय है कॉंस्टंट डिस्टंस के लिए स्पीड के इन्वर्स टाइम होता और टाइम के इन्वर्स स्पीड है हमें टाइम दिया हो है देखिए सबसे पहली बात है कि हमें टाइम दिया हो है कि initially 8 hours लगते हैं और बाद में 7.5 hours लगते हैं अगर हमें speed मालूम हो जाए तो बता दें कि distance क्या है अगर इसको double करते हैं तो 16 is to 15 का ratio है यानि कि ये time हुआ speed क्या होगा speed क्या होगा 15 is to 16 होगा और speed का जो difference है difference वो हुआ हुआन और वो आपको दिया है 4 km per hour speed को 4 km per hour से increase करा दिया जाता है बढ़ा दिया जाता है 4 times तो अगर आप इसको लेते हैं तो into 4 करेंगे तो 60 km per hour 60 km per hour के speed से 8 hours में कितना distance होगा बोली distance कितना होगा आप बोलेंगे 60 60 into 8 यानि कि 480 km answer ऐसा नहीं है कि इसी से आप इससे भी बात कर सकते हैं अगर हम इसकी बात करें तो यह भी into 4 times लेकिन यह होगा 64 km per hour और इसको जब आप निकालेंगे तो 64 km per hour के हिसाब से 7.5 hours लगेगा यानि हम ऐसे भी निकाल सकते हैं कि 64 into 7.5 यानि कि 4 times कर दीजिए तो 16 into 30 यानि कि 480 km आप ऐसे भी कर सकते हैं अगर यह एक लेर यह समझ गया है यह हिंदी में अचहे इसके बाद इंग्छिस में एक तार कवर्स दफस्ट 30 km अप इस जर्नी इन 45 मिनट्स फस्ट 30 km जाने में 45 मिनट्स लगते हैं and the remaining 25 km in 35 मिनट्स दो पार्ट में इस जर्नी को कवर किया जाता है What is the average speed of the car? Average speed क्या होता है? अगर कई भाग में, different parts में distance describe हूँ, different speed से कुछ नहीं जानते हैं सारे distances को बटोर के लाइए, सारे hour को बटोर के लाइए और परावर परावर पाट दीजिए How much kilometer in one hour that is said to be average speed? यहां तो दिया हुआ है, यहां तो दिया हुआ है कि पहले 30 kilometer जाते हैं उसके बाद remaining 25 kilometer जाते हैं पहले 45 minutes लगते हैं और उसके बाद फिर 35 minutes लगते हैं लेकिन यह kilometer है, यह minutes है तो हम इसको hour में बदल दें, समझ में आ रहा है? यह minutes है, चलिए अगली बार बदलेंगे क्योंकि जो new students होंगे, उनको confusion होगा इतना kilometer one minute में लेकिन हम into 60 कर दें, तो hour हो जाए ना जल दे बोलिए, by 60 यह kilometer, देखिए पर hour होगा की नहीं average speed हाँ, देखिए, देखिए क्या है यह 55 kilometer 80 60 होगा ना यानि, 165 by 4 160 होने से क्या आता है 40 और 1.25 kilometer per hour answer हो ले समझ रहे है, आज बहुत सुंदर question करेंगे, एक लंबा है भी episode इसके बाद next इंदे में देख लीजी, चीक है? आज क्या है, देखिए देखिए A man walks at the speed of 5 Km per hour and runs at the speed of 10 Km per hour बताया जारा है कि walking पंजल चलने में एक speed at 5 Km per hour तोडेंगे, रन तो 10 Km per hour ओके? How much time will the man require to cover a distance of 28 km if he covers half first 14 km his journey walking by walking and next half by running. देखिए वाई यहाँ पर एक बात साफ है यह जो पूरी जर्मी है इसमें first half और second half यानि कि 14 km फिर 14 km यह walking होता है और यह running होता है और यह running होता है पहले जाते हैं 5 km पर आवर से walk और फिर वापसी ऐसे भी कर सकते हैं या पूरी जर्णी को इस तरह से भी कर सकते हैं और यह 10 km पर आवर जल्दी बोलिए तो यह जाने में कितना time लगेगा 14 by 5 और यह जाने में कितना time लगेगा 14 by 10 इसे double कर दें तो क्या हो जाए 28 by 10 यानि 2.8 और यह वाला क्या हो जाएगा 1.4 यानि 4.2 यानि 4.2 आवर्स समझ में आ रहा है चैप्टर बेस्ट यह सीरी इतना शांदार है कि रेल में आप एंजॉय करेंगे और काफी confidence आगे बढ़ेगा देरे देरे देखिए हम लोग किस तरह से आगे बढ़ रहा है यह तो होगे अच्छा है नेक्स्ट कॉस्ट्टन है लेकि हिंदी में पहले है ठीक है मिलिंद टेक्स एज मच टाइम इन रनिंग 15 मीटर एज एक कार टेक्स इन कवरिंग 40 मीटर एक अलगी स्टाइल है एक निश्चत definite time interval में दो का कहा जा रहा है distance कितना कवर होता है इसी को speed का ratio भी तो कहेंगे न इसी को speed का ratio कहेंगे न time same है क्या जरूत श्पीड निकालने का what will be the distance covered by million during the cars cover 2 km, explain करता हूँ, कोई जरूरी नहीं है, पहले से बहुत ज़्यादा knowledge होने का, देखिए running और car, दो तरह से जाते हैं, run मोलते हैं, और car से जाते हैं, सबसे पहले देखिए, 15 meter, अगर ये होता है, तो 40 meter उतने समय में car से जा सकते हैं, यो भी time, मनले जो 1 hour में 15 है और यो 1 hour में 40 है, तो क्यों, 2 hours में 30 होगा, तो 2 hours में 80 नहोगा, same time में 15 का 150 हो जाएगा, तो उस दौरान ये 400 नहोजाएगा, दिया हुआ है, कि ये 2 km, यानि 2000 meter जब ये car से distance तै कर लिया जाएगा, उस समय तक आपकी दूरी क्या होगी, यानि 2 वेक्ती चल रहे है, से मानले जी 55 hours जाते हैं, तो car से जदी 2000 तो पैदल या दौर करके कितना, ये कितना times है, बोले बोले, 50 times, तो ये भी 50 times, होगा कि नहीं बोले, 50 times, यानि कि 750 km, 750 meter, होगा कि नहीं बोले, ठेक है, नेक्स्ट, हिंदे में इसको देख लीजी, इसको देख लीजी, नेक्स्ट, हाँ, इंग्लेश में इसको देख लीजी, प्रतीभा कवर से दिस्टंस ऑफ 24 km, at the speed of 8 km per hour, पता है जा रहा है कि प्रतीभा जो है 24 km किस rate से cover करती है, पूरी जर्नी को कई पार्ट में इस तरह से तह किया जा रहा है, what is her average speed in covering the whole distance, ठेक वैसे ही है, कुछ नहीं जानते हैं, पूरी जर्नी का distance बताईए और time बताईए, तो जड़ा देखी, average speed, average speed, हम कुछ नहीं जानते हैं, हमें पूरा का पूरा, हमें पूरा का पूरा, distance चाहिए, और पूरा time चाहिए, first 24 km जाते हैं, लेकिन 24 km जाने में time कितना लगता है, तो 8 km per hour का rate है, इसका मतलब 3 hours लगता है, हमें तो time से मतलब है, उसके बाद next, next 18 km जाते हैं, भाई 18 km जाने में time क्या लगता है, वो तो नहीं दिया, दिया हुए 3 km per hour से जाते हैं, यानि कुल मिला करके आप देखिए, यह 30 और 24, 54 km के distance को कुल मिला करके 9 hours में तै करते हैं, तो क्या ये 6 km per hour का average speed ना हुआ, मैं ये सारे question इसलिए बना रहा हूँ, ताकि जो new students हैं, वो यहां से अपनी journey सुन करें, और आज ही धीरे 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 बड़े सुन्दर question की और हम लोग प्रवेश करेंगे, next, हंदी मैं इसको देख लीजी पहले, ठीक है, देख लिए आपने, Samir drove a speed of 45 km per hour from home to a resort, ठीक है, घर से resort जाने में, speed मालू मैं, 45 km per hour से जाता है, Samir returning over the same route, he got stuck in traffic, traffic बहुत हाड है, रस बहुत जाना है, फास गह, and took an hour longer, पहले से वन आवर जाता लगा, also he could drive only at the speed of 40 km per hour, traffic के बज़े से speed घड़ गया, और 40 km per hour से ही, वापसी की journey हुपाई, वन आवर जाता लगा, how many km, did he drive each way, अगर distance x km है, अगर x km है, तो लाटते समय, लाटते समय 40 km per hour के रीट से इतना आवर लगा, और शुरू में जाते समय इतना आवर लगा, और आप जानते हैं कि लाटते समय वन आवर जाता लगा, मैं बताता हूँ, exam में थोड़ा fast बना जाता है, लिखके भी बता जूँगा, पता है कैसे, 45, 45, 9, 360, answer I say, exam में ऐसे बनाते हैं, रुके दिखाता हूँ, दिखाता हूँ, यह होगा कैसे, LCM बगर कौन लेगा, क्या जरूरत है LCM देने की, LCM देने की जरूरत क्या है, यह 45 जड़े गोर किजी, यह हम क्या लिखें, 45, लिखें 40, X तो common रहा, नीचे 40 into 45, यह लिखने की जरूरत क्या है, 5 into X is equal to 40, 45 है ने, into 45, यह सब लिखने की जरूरत क्या है, X is equal to 360 km, exam में बशसे बनाना है, LCM हर जगल ही जरूरी नही नही है, next, तेखिये, 7th number question, हैंदे में देख लीचे है, हुद, a train, when it moves at an average speed of 40 km per hour, reaches its destination on time, यानी, जहां जाना है, जितने मजे पहुचना है, पहुच जाएंगे, अज़ भी रहाई speed 40 km per hour हो, ठीक ठीक पहुच जाएंगे, जितना time लगेगा, when its average speed becomes 35 km per hour, the speed को थोड़ा घटा दिया गया, it reaches its destination 15 minutes late, time, speed को less करेंगे, तो time जाएंगे, find the length of journey, हम लोग बोल सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं, first method, जो हमने पहली किया था, कि, दूसरी बार, देखे, दूसरी बार 35 km के rate से, पहली बार 40 km के rate से, and the gap is 15 minutes, यानि कि इतना hour, और इसको solve करेंगे होगा, solve कर भी देंगे, लेकिन इसको second method से बनाते हैं, ठीक है, देखे, second method से बनाते हैं, जिससे कि सुरवात वी थी, distance तो same है न, तो आप speed देखे, आप speed देखे, पहली बार 40 km per hour, second time, 35 km per hour, यानि कि double कर देजी, तो 8 to 7, यह speed है, तो time क्या होगा, 7 is to 8, difference क्या है, one time का, दोनों बार, और देरेसल, difference कितना है, 15 minutes, 15 minutes, तो इसका मतलब क्या हुआ, into 15, इसका मतलब क्या हुआ, into 15, कोई भी ले जकते हैं, लेकिन हम यह लेते हैं, 120 minutes, यानि कि 2 hours, यह ज़्यादा अच्छा है, इसको ले है, इसको ले, 2 hours में 35 की rate से, 35 into 2, यानि कि 70 kilometer answer, ठीक है, इसको भी बनाते, तो कैसे बनाते पता है न, 40, 35, 5, और यह 1 by 4, 22, 70, फिरेस्ट, इस समझे, देखाता हूँ, 40, 35, 5, 1 by 4, 22, 70, answer, बुरा नहीं है, ऐसे calculation कीजिए, तो क्यों नहीं बनाएंगे, लेकिन रुखिए, मैं थोड़ा लिख के दिखाता हूँ, ठीक है, देखिए, इसको, x को बाहर ले ले, तो 40 minus 35, by 35 into 40, is equal to 1 by 4, इसका value क्या हुआ, इसका value हुआ, 5, यह 5 into 4, 20 into 2, तो x equal to 70 km हुआ की नहीं, यह मैंने दिखाया आपको, ठीक है, दोनों मिथट से हैप कर सकते हैं, next, next आई, हम लोग time and distance पर बात कर रहे हैं, एक लंबा एपिसोड है, new student भी आँ से सुरू कर सकते हैं, थोड़े आसान question के साथ सुरुआत हुई, तीरे देरे अच्छे questions, थोड़ा depth के questions, थोड़ा दूसरे तरह के application वाले questions की और आगे बढ़ेंगे, और 4-5 वीडियो बनाऊंगा मैं, जिससे की पूरा का पूरा time and distance भी clear हो जाए, और ऐसा है दूसरा chapter भी, थे क्या है इस तरह का question exam में आता है ये आया हुआ ही है, a man starts walking, चली शुरू किया, he walked 2 km in the first hour, पहले गंटे में 2 km, then he walked 2 thirds of the distance of the previous hour in each next hour, if he walked continuously, then find how much distance could he walk maximum, देखिए ये एक geometric series का question है, geometric series, first hour में 2 km, 2 km पर hour तो first hour में 2 km, उसके बाद 2 km का 2 3rd, लेस हो जाए, फिर next hour में जो distance वा, उसका 2 3rd, 2 3rd, 2 3rd, जैसे common ratio, एक जो GP series होता है, और ऐसा कब तक चलेंगे, जब तक चलते, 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 एक दम मतलब इंफिनिटी तक चलिए, यानि एक तरह से ये क्या होता है, ये series सुरू होता है, जैसे ए, ए बूलते हैं, ए आर, ए आर स्क्वाइर, ऐसा करके जब series चलता है, तो up to infinity जल्दी होता है, तो जो sum है, सारे distances, वन आवर में इतना, देखिए, ये कैसा है, ये कैसा है, 2, 2 इंटू 2 3rd, फिर देखिए, आगे क्या है, 2 इंटू 2 3rd, स्क्वाइर, ऐसे चल रहा ना, ऐसे, up to infinity, ये चल रहा ना, तो इसका जो sum होता है, मालने जी कि, 2 आवस्त तक चले, तो इन दोनों, क्वाइड करेंगे, तो जो sum होता है, यानि जो total distance होता है, वो a by 1 minus r होता है, एक simple सा relation है, यानि 2 by 1 minus 2 by 3, 1 by 3, यानि की 2 into 3, यानि की 6 km, ये एक्जाम में आया हुआ कुश्चन है, बहुत सुन्दर result है, कभी especially बात करूंगा, तो geometric series के इस formula को प्रूब भी कर दूंगा, लेकिन आज geometric पर हम लोग बात करनी रहे हैं, जस इस प्रोबर्टी का इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत बढ़िया है, एक्जाम का आया हुआ है, आगे के लिए पर इंपॉर्टन है, अक्सर बैंक P.O. या SSC CGL में ये कुश्चन आता है, आया हुआ भी है, ठीट है, ID next, 10th no. question, पढ़ लेजिये, A motor starts with a speed of 70 km per hour, with its speed increasing every 2 hours by 10 km, 2 hours के बाद speed पढ़ जाता है, 2 hours के बाद पढ़ जाता है, increase कर जाता है, 10 km per hour, in how many hours will it cover 345 km, इस तरह की questions ही exam में आते हैं, थोड़ा depth में, मैं बताता हूं, सबसे पहली बात है, इसको देखिए, इसको देखिए, सबसे पहले, 70 km per hour, तो देखिए, 70 km per hour, तो next hour में भी 70 km per hour, लेकिन 2 hours के बाद, 80 km per hour, 80 km per hour, फिर 2 hours के बाद, 90 km per hour, 90 km per hour, इस तरह से है, इसको देखिए, एक में, देखिए, देखिए, ऐसे करके चल रहे, तो हम जब बात करेंगे, कि एक तरह से लिखने के उतनी जरूरत नहीं थी, 70 km per hour है, 2 hours के बाद change होना है, तो हम बूल सकते हैं, 140 km in 2 hours, ऐसा क्यों न बोलें, फिर आगे क्या हो जाता है, next में, 160 km, देखिए, देखिए, किलो मिटर in 2 hours, यानि एक तरह से average speed बूल सकते हैं, 70 km per hour, फिर बूल सकते हैं, 80 km per hour, ऐसे करके, लेकिन 2, 2 hours चलेगा यह, इसलिए 160 लेने देजिए, आगे देखिए, 90, 90 है, 1 hour में 90, 1 hour में 90, 1, 18, 2 hours भी बूल सकते हैं, लेकिन हमको distance कितना तै करना है, वो देखिए, अब जो distance तै करना है, यह तै करना है, यह तै करना है, 3, 45 km, तो 3, 45 km का माइने क्या है, देखिए, 140 तो हो गया, और 160 भी हो गया, तो 300 तो हो गया, only 45 km ही तो जाना है, तो 45 km को, 45 km को, 90 km पर आवर के rate से, half an hour सिर्फ लगेगा, पूरा जर्डी तो होगा नहीं, बोले, यह समझ में आ रहा है कि नहीं, यानि यहां के पास, थेक है, यानि यहां के पास, यानि टोटल टाइम क्या लगा, 2 and 2 देखिए, 2 hours, 2 hours and half an hour, यानि टोटल टाइम होगा, 4 and half hours, फुली है, ठीक है, इसके बाद अगे बढ़ते हैं, 10th number question देखिए, देख ले आपने, Englishman, the speed of a car increases by 2 km per hour, every hour, उसे मिलता जूलता, पर एग्जाम का आया हुआ है, हर गंटे बढ़ेगा 2 km per hour, if the distance traveled in the first hour was 35 km, what was the total distance covered in 12 hours, एक तो हम arithmetic progression का formula यूज़ करके बना सकते हैं, दूसरा उसके बिने भी भी बना सकते हैं, बताता हूँ, first method, देखिए, first one hour में क्या है 35 km, क्योंकि वो 35 km per hour से शुरू करता है, और हर घंटे 2, 2 increase होता है, तो पहला तरीका first, आप मुझे ही बताइए, कि first hour में तो चल गया, 35, उसके बाद 11 hours और जाना है, तो अगली बार 35 तो जाये गई, plus 2, plus 2, plus 2, तो 12 hours में ये तो जाये गई, और आगे जो जायेगा, 2, 2 into 1, फिर 2 into 2, ऐसा करके एक गंटा चल चुका, अब ए 11 hours, 1, 2, 3 करके, ऐसा करके 2 into 11, यही तो होगा न, 35 किलोमेटर 1 hour चल लिए, उसके बाद 11 hours बचा है, हर hour में 2, फिर एक बाद 2 increase किया, फिर एक बाद 2 increase किया, बताई, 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 ऐसा करके increase होता जाएगा, इस गंटे में फिर 2 increase करेगा, तो हम इसको बोल सकते हैं, कई तरीके से बोल सकते हैं, एक त्वाब बोल सकते हैं, सुनी बताता हूं, कि भई यह तो 2 हुआ, और यह तो 22 हुआ, तो इसका average 12 हुआ, average, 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 12 km per hour, तो 12 into 11 हम क्यों न बोलें, सबको बराबर बाटेंगे, equally तो 12 12 पढ़ेगा, 1 12 common ले लेते हैं, 12 अगर हम common ले न भी लें, चलिए, क्योंकि यह number अच्छा है, यह 17 to 6 होता है, 4 20 होता है, और यह 132 होता है, देखिए, कई तरीके से बराएंगे, प्लस 132 होता है, यानि कि, 552 km answer, ऐसे कर सकते हैं, जल्दे बोलिए, यह पहला तरीका, ठीक है, दूसरा बोल सकते हैं, second method, second method हम लोग इसमें चलते हैं, जो हम लोग लिखे थे, कि 35, वहीं पर second, plus 2 into common ले ले, तो 1 plus 2 plus, ऐसा करके बोल सकते हैं, plus 11, ऐसे बोल सकते हैं, 2 into sum to n terms, n into n plus 1 by 2, जल्दे बोली, और यह into 12, यानि यह वाला हुआ, 17 into 6, 420, plus देखी क्या हुए, 132, और यह 420, यानि कि 5, 5, 2 km, ठीक है, लेकिन मैं 3rd method की बात करता हूँ, ओके, 3rd method की बात करता हूँ, 3rd, 3rd क्या है, 1st है 35 km per hour, 37 km per hour, 39 km per hour, ऐसे करके, ऐसे करके चलेगा, बुलेंगे 12 terms, तो ए कितना है, 35, arithmetic formula का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और इसका d कितना है, common difference 2, तो sum जो होगा, वो n by 2 into, 2a, plus n minus 1 into d, इससे, यानि यह हुआ 6, 6 into 70, और यह plus 20, 11 into 2, 22, यानि 6 into 92, 540 और 12, 552 km, इससे भी कर सकते हैं, clear, आगे बड़े, next, 11th number question, देख लिए, हंदी में पहले, इसके बाद, starting with the initial speed of 30 km per hour, the speed of a car is increased by 4 km per hour, every 2 hours, उसी तरह से, हर 2 गंटे पर 4 km increase कर जाता है, how many hours will it take to cover a distance of 288 km, थोड़ा 60 में लिखे, 60 km, 2 hours, फिर 4 km increase करेगा, तो 4, 4, 8 हो जाएगा न, 30, 30, 34, 34, जादे बुलिए, 68 km, in next 2 hours, फिर 4, 4, 8, 2 hours में, तो 4, 4, 8, 76 km, in next 2 hours, इस तरह से, फिर 8, 84 km, in 2 hours, और इसी तरह से चलेगा, वह लिए, इसी तरह से चलेगा, रुकिए, इसको, थोड़ा ठीक से लिख देते हैं, देखे, होगे है, अब हमको जाना है, 288, 288 रुकिए, 288 km जाना है, 288, तो सुचते हैं, कैसे चले, थोड़ा धंक से चले, किस तरह से चले, यहां तक देख लेते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं, कि हम अबरेज स्पीड ले ले, लेकिन अभी हमें पता नहीं है, कि कितना है, तो आप ज़रा सोचिए, कम से कम, 3 घंटे तो चलना ही चाहिए, उसके बाद ही देखेंगे, कि अगला होता है कि नहीं, हम ऐसा भी मान सकते हैं, करीब 70-75 के आसपास, माने तो चार बार होता है, क्यों नहीं हम ऐड कर ले, क्यों नहीं हम ऐड कर ले, क्योंकि 4 आउस लगता है, 4 ताइम्स, यानि 8 आउस लगता है कि जाएगा, जैसी मर जी, तो मुझे अच्छा लगता है, इन दोनों को आड करना, 4 इसको दे दीजी, तो 160 होगा किने, ये वाला 160 होगा किने, और ये वाला 128 होगा किने, देख लेते हैं, अगर नहीं होगा, तो थोड़ा कम होगा, थोड़ा जादा होगा, ये तो पुरा-पुरा होगा, 288, यानि की एट आवस एंसर, है ना? Next, अगला सवाल पढ़िया है, हैं दिम, ठीक है? A car starts running at the speed of 40 km per hour, चले, 40 km per hour से car start होती है, the speed of the car increases by 2 km per hour at the end of every 1 hour, वैसा ही, वैसा ही, what will be the distance covered at the end of 10 hours from the start of the journey, देख रहे हैं, सारी question exam के हैं, और ऐसे question कितने बड़े नंबर में आते हैं, 40 km per hour, है ना? और ये 2, 2 increase होता है, 42 km per hour, 44 km per hour, और ऐसा करते, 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 कितना term है, 10 hours, यानि 10 terms, दोनों method से बना सकते हैं, चले, बना देता हूं, first अगर आप formula का इस्तेमाल करते हैं, तो sum, n by 2, 2a plus n minus 1, यानि 10 minus 1, into d, d means 2, दूसरे से भी करता हूं, इसके अलावा भी, ये cancel करते हैं, नहीं, 10 को बरबाद नहीं करना चाहिए, अरे 2 से cancel क्यों न कर दे, 9, देखिए, 9 plus 40, तो ये 49 हुआ न, देखिए, उसको cancel नहीं करने से, कितना मजा आया, 490 km answer, जल्दी बोलियो, C, second method से भी बात करता हूं, ठीक है, second method, देखिए, 40 पहले है न, उसके बाद 2, 2 करके कितनी बार, 2, 2 increase करेगा, अगली बाद 2 into 2, 2 into 2, 2 into 1, 1 भी लिख देते हैं, ताकि सुविजा हो, plus 2 into 2, plus 2 into 3, plus ऐसा करके, plus 2 into 9, बस, अगर आप 2 common ले लें, तो क्या है, डारेक्ट क्लिक हैं, 10 into 1 plus 1 by 2, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, 90 और ये 10, 400 plus 90, यानि की 490 km answer, बुली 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 बुली, दास्त कुष्च्छन हें पहले देख लीजी, एक्स्क्लुदिं देख लीजी, एक्स्क्लुदिं देख लीजी, इसा है, थोड़ा एक्स्प्लेइन करता हूं, मान लीजी कि 10 आउर्स की जर्नी है, 8 आउर्स की जर्नी है मान लीजी और 60 km पर आउर से जाते हैं, तो 480 km हुआ, अगर आप थोड़ा रूक रूक के जाएए, दू घंटे रुक जाएए, और फिर स्पीड बढ़ा दीचिए, या स्पीड न बढ़ाईए, दो तरह से कुश्चन आता है, अभी मैं बात कर रहा हूं, स्पीड नहीं बढ़ाना है, स्पीड वही राएगा, तो टाइम जादा लगेगा, पूरी जर्नी को उसी तरह से एट आवस तो लगेगा, टू आवस रुक गए, तो टैन आवस में गए न 480, तो 48 km पर आवर हो गया कि नहीं, टैन आवस में टू आवस रेस्ट लिया, स्टापेज रहा, अगर उसे स्टापेज को पूरी जर्नी में एक्वली बाढ़ते हैं, तो हर 10 गंटे में, 10 गंटे में, 10 आवस में, 2 आवस, इसका मतलब क्या हुआ है, मतलब 20 परसंट, 12 मिनट्स होगा कि नहीं, 12 मिनट्स पर आव, 1 5th of an hour हर घंटे में रुकिए, इसको solve कैसे खरेंगा, बताता हूँ, पूरी जर्नी में देखिए, देखिए बताता हूँ, without stoppage, first method ठीक है, second बहुत आसान है, first भी अच्छा ही है, without stoppage, or with stoppages, तो without stoppage बिना रुके जाते हैं, तो speed 64 km per hour है, और रुक रुक के जाते हैं, तो 48 km per hour है, speed नहीं गटता है, रुकने के कारण हमारा average speed गटता है, ठीक है, इसको cancel कर देते हैं, इस ही बना देते हैं, 16 से 3 times, 4 times, यह हमारा speed है, speed का ratio है, तो time का जहां तक सवाल है, वो क्या हो जाएगा, 3 to 5, पहले अगर 3 hours की जर्नी थी तो 4 hours की जर्नी हुई, तो 1 hour रुके, और यहां कुल मिला करके, कितना रुके, तो आप ज़रा गौर कीजी, इस में लिखा गया, उसके मुताबिक, 3 hours का है, तो 4 hours का हो गया, 4 hours में 1 hour रुके, 4 hour में 1 hour रुके, तो 1 hour में कितना रुके, 1 4th of an hour, 1 4th hour per hour, यानि कि 15 minutes per hour answer, यह हमारा first method है, गो लिख, 15 minutes per hour, अब मैं बताता हूँ, second method से, ठीक है, second method, second method बहुत सांदार है, कुछ नहीं करना है, देखिए मैं बताता हूँ, सबसे पहले क्या है, हमारा speed क्या है, 64 km per hour मतलब in 1 hour, चले हम लोग मान लेते हैं, यह पूरा का पूरा जर्नी 1 hour में तै होता, यदि stoppage नहीं होता, तो stoppage के कारण, speed less होता है, बलते हैं पहले चलिए न, उसे speed से चलिए, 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 जब आप 48 km चल लिए, तो 1 hour तो नहीं होगा है, क्योंकि 64 चलेंगे तो 1 hour होगा, 32 चलते तो क्या होता, 32 चलते तो क्या होता, 48 km चले तो कितना hour होगा, छोड़िये न, कितना hour होगा, जब 48 km चल लिए, उसके बाद रुख गया है, चलना ही नहीं है, जब तक 1 hour नहीं होगा, चलना नहीं है, मतलब, मतलब यह जो बाकी, 16 km है, इसको चलने में जितना time लगता, जैसे रेस्ट, नहीं चलना है, 16 km में कितना time लगता है, तो 64 km में अगर 1 hour लगता है, तो 16 km में जो time लगेगा, 1 fourth of an hour, यानि 15 minutes is the rest time, और हर घंटे ऐसा ही चलेंगे, 48 km चलने के पाद रुख जाएंगे, चाही पीएंगे, काफी पीएंगे, 15 minutes तक, 1 hour होगा, फिर चलेंगे, average speed due to stoppages reduces to 48 km per hour, तो answer हुआ, 15 minutes per hour is the stoppage rate, पुलिक कैसा रहा, यह जो मैंने सोचा है, कि chapter के 4-5 episodes, सारे important chapter के दे दूं, English हिंदी दोनों में, और 10-12 questions करके solve कर दूं, तो जिन important question की मैं चेर्चा करता था, कि exam के लिए important, करीब करी 50 questions आप कर लें, तो आपका काम हो जाए, तो बोलिया, आपका पूरा preparation हो जाएगा कि नहीं, All the best.